आखिरकार ये शक्स गाडी के सामने क्यों कुदा आपके जहन में भी इस तरह का सवाल होगा और आप भी सोच रहे होंगे कि आखिरकार ये चल क्या रहा है तो आपको बता दें दरसल ये एक शाट फिलम की शूटिंग हो रही है इस शाट फिलम का नाम उड़ता जमू रखा गया है और इस शाट फिलम के प्रोडियूसर और डारेक्टर जईश गुपता ने एक पहल की कि क्यों ना नशाखोरी को लेकर मनशियात को लेकर अवाम में बेदारी पैदा की जाए और अवाम में बेदारी पैदा करने के लिए जरूरी है कि सोशल मीडिया का इस्तमाल करक कोई ऐसी शाट फिलम बनाई जाए जिससे अवाम को ये पता चले किस तरह से हमारे नवजवानों को हमारी नवजवान नसल को मनशियात की और धखेला जा रहा है नशाखोरी की और धखेला जा रहा है उरता पंजाब के बाद जमुआ कश्मीर में पहली बार उरता जमुआ पर एक मुवी बनने जा रही है और इस मुवी की शूटिंग का आज पहला दिन था ये पहला शाट था किस तरह से हमारा नवजवान नशाखोरी में मुलवीष है किस तरह से हमारे नवजवानूं को नशाखोरी की और धकेला जा रहा है और आपको बता दें कि जैश गुपता जो इस मूवी के डारेक्टर और प्रोडियूसर है उन्होंने इस मूवी के हवाले से क्या कुछ कहा आईए आप भी सुनिए आज शुरुवात इन्यौगरेशन हुआ है शूटिंग का मुहूरत किया है इससे पहले हमारी फिल्म का प्रॉडक्षिन का काम चल रहा था वह कंपलीट अधशे काम है यन्द की शूटिंग हमारी स्टार्ट हुई चाहते हैं कि यह हमने नहीं करी हैं कि न रस्ट कर थे जिस ना शर्फ ह्म अपनी बरबाद कर जो तो यह हम मैसेज करना चाहते हैं, साथ ही साथ हम कहना चाहते हैं कि always say yes to sports, क्योंकि जब हम sports खेलते हैं, games खेलते हैं, तो उससे हम physically mentally तो fit रहते हैं, साथ ही साथ जो भी हम जिन्दगी में कुछ goal अचीव करना चाहते हैं, उसमें help होती है, बागी मैं कहना चाहूँगा कि यह पर क्यों इतनी ज़्यादा हो गई है, क्योंकि हमारे यहां पर situation ऐसी हो गई है, unemployment ज़्यादा हो गई है, protest हो रहे है, पाकिस्तान यहां पर drugs बेज रहा है, क्योंकि आब वो इंडिया का किसी पी तरह से मकाबला नहीं कर सकता है, तो drugs के जरिए वो यहां पर हमारे youth को बरब इचा जाएगा, जो कोई भी हमारा कोई youth drugs consume करने की सोच रहा है, तो film देखने के बाद 10 बार सोचेगा, वो बोलेगा कि यार अगर मैं drugs consume करूंगा, तो मेरी जिंदगी ऐसे बरबाद हो सकती है, और मेरी family की भी जिंदगी बरबाद हो सकती है, जैसे मैंने कहा, police कर्मी या विरोकरिसी में कोई corrupt है, तो वो भी जब कोई फिलम देखेगा, तो बोलेगा कि अगर मैं ऐसा गंदा काम कर रहा हूं, तो कल को मेरे बच्चे भी इस तरह से बरबाद हो सकते हैं, तो इसलिए this message will give a beautiful message to the society, और हाँ, last but not the least, ये फिलम की shooting 3-4 महीने चलेगी, और in between हम क्या क जब लोग ये फिलम देखेंगे, उनको अच्छा खासा message मिलेगा कि हमको ड्रक्स कंजूम नहीं करनी है, बहुत अच्छा लग रहा है काम करके, जवे सक्षा मेरा प्रोजेक्ट है, तो इससे पहले में काम कर चुका हूं, लेकिन ऐसा काम का भी नहीं किया है, क्योंकि एक social इंजाब बना जा रहा है, गली-गली में लोग नशे कर रहे हैं, ड्रक्स कर रहे हैं, इंजेक्शन्स ले रहे हैं, तो यह हम सब का फर्स बनता है, उनको इस चीज से रोकने के लिए और उनको इक ब्राइट फूचर दिखाने के लिए, तो इस जो स्टोरी है, एक रेयल ब किस तरह किसे खतम किया जाए, तो सबसे असान जो मैसेज किसी के तरू पहुचाना वो शोशल मीडिया है, तो मैं बताओं कि हमारा ये एक शौर्ट मूबी बिनाने का यही मक्सिद है कि लोग नशे के जो है वो अवेर हो जाए, नशा नहीं करना चाहिए, अगर हमारी ये एक भी भ्यक्ति का नशा शुडाती है या उसे नशे से दूर रखती है, तो मुझे लगता है कि मैं जैश पुपता जी को कहूं कि ये दिल वाले दुलनियां से एक कम जो है, रिवार्ड नहीं होगा, थैंक्यू